हलो आपके साथ आपकी होस्ट दोस्त अराधना शर्मा वेल दोस्तों बिग बॉस सीजन 14 वेल बहुत जल शुरू होने जा रहा है जी हाँ 15 अप्रैल से बिग बॉस सीजन 14 की तैयारियों में लग जाएगी जो बिग बॉस सीजन 13 की क्रेटिव टीम थी लेकिन इससे पहले बड़ा बदलाब किया जा रहा है मुझसे शादी करोगी में वेल थास्डे को टी आरपी आती है और मुझसे शादी करोगी की टी आरपी पथेटिक आई है बहुत बेका टी आरपी 1.1 इसे में मेकर्स ने फैसला ले लिया है कि जो क्रेटिव टीम बिग बॉस सीजन 13 की थी वो मुझसे शादी करोगी को भी देख रही थी लेकिन अब उस टीम को पूरी तरह से ब्रेक दिया जा रहा है एक महीने का और उसके बाद वो टीम लग जाएगी तैयारियों में बिग बॉस सीजन 14 की 15 अपरेल से तैयारिया शुरू हो जाएंगी बात करना शुरू कर देंगे शॉट्रस करना शुरू कर देंगे सेलिबरिटीज को और मैं आपको बता दूँ कि बिग बॉस सीजन 14 सबसे महंगा सीजन होने वाला है बिग बॉस के इतिहास का काफी जादा एक्सपेंसिब होगा बहुत अच्छे अच्छे सेलिबरिटीज को लाना होगा लाना जरूरी भी है क्योंकि जितने स्टैंडर्ड अब कर दिये हैं बिग बॉस सीजन 13 ने उसके बाद सीजन 14 को अच्छा रिस्पॉंस अगर चाहिए तो उसके लिए मेकर्स को बहुत अच्छे कंटेस्टन्स की जरूरत होगी और ऐसा ही कुछ करते हुए नजर आएंगे अब बिग बॉस की जो क्रियेटिव टीम है बूल लेकिन MSK में चेंजिस हो जाएंगे MSK की क्रियेटिव टीम को बदल दिया जाएगा और मैं आपको बता दूँ की बहुत कम स्याजरी वाले लोगों को बहुत थोड़ी सी रीजनेबल सी टीम को रखा जाएगा जो MSK को देखेगी क्योंकि MSK is not doing good and MSK is not giving a good TRP to Colors वेल दोस्तो ऐसे में मुझे तो ये भी लग रहा है कि हो सकता है इस शो को जल्द बंद भी कर दिया जाए क्योंकि एक स्लोट को फिल करने के लिए शो को डाला गया जल्द बाजी में शो को बनाया गया बिग बॉस सीजन 13 खतम हुआ था ओडियन्स को रिटेन करने के लिए ओडियन्स को वापस गेन करने के लिए एक नकली एक फर्जी बिग बॉस बनाया गया जिसको दर्शकों ने पूरी तरह से नाकार दिया है कुछ भी ऐसा नहीं है उस शो में जो दर्शकों को ओडियन्स को बांद कर रखेगा वेल आपको क्या लगता है क्या ये शो बंद हो दिम तो आइ तो बहुत जादा वर्क आउट करेगा तो उसटी को चटी आपको में देखी पर क्यास में क्या है और अगर अब्यों तक आपने हमें किस्क्राइब नहीं है थो हमें सैब्स्क्राइब कर लेजिए हमें वेल इक भड़ अनू नहीं है दिबाना अब प्लीज द